सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल टेक टीप को और बेल आइकन को जरूर दबाएए लेटेश एपलीकेशन गेम और टेक न्यूस के बारे में हिंदी में जानने के लिए हेलो फ्रेंट्स तो आप मेंसे कहीं लोगों को यह मालूम नहीं होता है कि आपके फोन के अंदर टोटल टी माइक्रफोन साते हैं आप जब भी कॉल पर बात करते हैं और आपकी आवाज जभी सामने वाले तक महुंच लिए तो उसे माइक्रो फोन कहते हैं दूस्तों और वो इस दोस्तु आपके फोंस के अंदर टी माइक्रो suite refusing जो एक होता है वह अई मैक्रों और यह प्राइमारी माइक्रों और यो रभी दो बज़ये हो ते सेकंदरी माइक्रोम प्राइमारी माइक्रोफून आपके होables का मेरी बात करते हैं zitten फिर वो आपकी मेरी आवांज होता है वो सामने वाले को सेंड करता है और जो बाकी दो बच्चे secondary microphone वो noise cancellation के लिए होते हैं कि मतलब कि आपके आप करते हैं और आपके आजू बाजू में जो भी noisy area है मतलब जो unknown voice होती है जैसे कि यह आईए unknown voice होती है वो हमारे microphone में जो secondary microphone होते हैं वो उससे cancel कर देते हैं और आप camera और flashlight के बीच में आते हैं एक चोटा सा tiny hole देखा होगा आपने वो होते हैं microphone जो samsung के mobile होते हैं उसमें microphone ऊपर के और या फिर नीचे की और आता है जो secondary microphone होते है मैं उसकी बात कर रहा हूँ बात में जो Xiaomi के mobile में आते हैं वो microphones जो IVR Blaster होते हैं उसके बाजू में आता है बात जो पहला होता है वो होता है primary microphone और जो दूसरा होता है वो noise cancellation वाला मतलग के secondary microphone हलागि iPhone के अंदर best आपको noise cancellation system मिल जाती है क्योंकि उसके noise cancellation system होती है वो बहुत ही powerful होती है क्योंकि उसके सभी variant के अंदर आपको जो यह वो 3 microphones मिल जाते हैं अगर आपको try करना हो तो आप एक बा ब्रेंड को लगे बात कीज़ेगा तो सामने बाले को आपने जब इप आइफोन में बात की होगी तो उसको sound best आया होगा और सामने बाले को जो voice quality होगी वो सामने बाले को बहतर मिली होगी क्योंकि उसके इंतर noise cancellation system आती है वो बहुत ही powerful आती है तो फिलाल के लिए वीडियो वीडियो के साथ सेम प्लेस सेम चैनल टेक टी थेंक यू जय हिंग